Namaskar Doston, नेताओं के लिए और नेताओं के कपूतों के लिए इस देश में सब कुछ जायज है, फिर चाहे किसी को अपनी गाड़ी से रौंद कर आगे बढ़ जाना हो या फिर दुष्कर्म के आरोपों से घिरे रहना हो। दोस्तों, ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हाल ही में भारतीय जनता पार्टी के सांसद बृजभूषण शरण सिंह के बेटी करण भूषण सिंह के काफिले ने दो युवाओं को रौंद कर रख दिया। करण भूषण सिंह को अभी हाल ही में भारतीय जनता पार्टी ने कैसरगंज सीट से टिकट भी दिया है। दोस्तों, ये घटना इतनी दर्दनाक है कि उन युवाओं को हॉस्पिटल ले जाने का समय भी नहीं मिला, उनकी मौत वहीं ऑन द स्पॉट हो गई। दोस्तों, इस हादसे ने Uttar pradesh के लखीमपुर खीरी में हुए उस हादसे की याद दिला दी जिसमें एक और भारतीय जनता पार्टी के मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे आशीष मिश्रा ने आ, किसानों को अपनी कार से रौंद दिया था और उस हादसे में आठ किसानों की ऑन द स्पॉट मौत हो गई थी। लेकिन अभी तक उसका मामला चल ही रहा है, टल रहा है और वो बेल पे बाहर घूम रहे हैं। आखिर वो भारतीय जनता पार्टी के मंत्री के बेटे थे, उनका हो भी कह सकता था। और अब ठीक उसी तरीके से एक और घटना यूपी के गोंडा में देखने को मिली है। दोस्तों, ब्रजभूषण शरण सिंह के बेटे करण भूषण सिंह के काफिले से जो घटना हुई है वो उनके संसदीय क्षेत्र कैसरगंज के गोंडा जिले में हुई है, जहां उनके काफिले की एक फॉर्चूनर गाड़ी ने रास्ते से जा रहे एक बाइक सवार को जोरदार टक्कर मार दी। दोस्तों, ये टक्कर इतनी तेज थी कि बाइक सवार दोनों युवाओं की मौके पर मौत हो गई और साथ में जो दो और राहगीर थे उनकी भी आ, काफी चोट आई है। लेकिन सबसे हैरानी की बात यह है कि जिस फॉर्चूनर गाड़ी से यह हादसा हुआ उस गाड़ी पर पुलिस स्क्वाड लिखा हुआ है। ये देखिए, इस तस्वीर में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि इस गाड़ी के ऊपर क्या लिखा हुआ है। दोस्तों, इस हादसे में काफिले में शामिल फॉर्चूनर गाड़ी भी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है। हालांकि जब ये घटना हुई तो मौके से काफिले में शामिल सभी लोग फरार हो गए, जिसके बाद से सवाल उठने लगे हैं कि अगर उनकी गलती नहीं थी तो वो वहां से भागे क्यों। मगर दोस्तों, करण भूषण के काफिले से हुई इस घटना के बाद लोगों ने बेहद आक्रोश जताया है। लोग गुस्से के कारण वहां के सरकारी हॉस्पिटल का घेराव कर रहे हैं, जिसके बाद मौके पर भारी पुलिस फोर्स भी बुलाया गया ताकि वो मामले को शांत कर सकें। पर दोस्तों, यहाँ पर सवाल ये उठ रहा है कि अगर ये घटना किसी आम आदमी, किसी आम इंसान से हुई होती या फिर किसी ट्रैक्टर ड्राइवर और बस ड्राइवर से हुई होती तो उसके साथ ये प्रशासन कैसा बर्ताव करता। पर इस घटना के बाद भी गोंडा पुलिस ने अभी तक करण भूषण के खिलाफ कोई एफआईआर नहीं लिखी है और उन्हें गिरफ्तार तक नहीं किया गया है। एफआईआर तो छोड़िए दोस्तों, इस मामले में डीआईजी, आईजी, एडीजी या फिर डीजीपी का भी कोई स्टेटमेंट नहीं आया है। तो आप समझ सकते हैं कि आखिर भारतीय जनता पार्टी के सांसद साहब का कितना दबदबा है। दोस्तों, इस घटना के बाद लोग सोशल मीडिया पर करण भूषण और बृजभूषण सिंह को लेकर कई सवाल खड़े कर रहे हैं। देखिए, इस मामले पर वरिष्ठ पत्रकार प्रेम कुमार कह रहे हैं कि कैसरगंज से बीजेपी प्रत्याशी करण भूषण की गाड़ी ने निंदूरा कटरा बाजार में गोंडा के दो बच्चों को रौंद दिया। उन दोनों की मौके पर मौत हो गई। करण भूषण ने बच्चों को कुचला या उनकी गाड़ी ने? ये भाषा दबंग की सुविधा के लिए गढ़ी गई है। ब्रजभूषण शरण सिंह का खौफ इतना है कि उनका बेटा तो गाड़ी से कुचल ही नहीं सकता, गाड़ी कोई और चला रहा होगा, ये मानकर ही घटना रिपोर्ट की जा रही है। अजय मिश्र टेनी के बेटे ने तो सबके सामने जानबूझकर किसानों को कुचला था और तब भी मीडिया ने गलती मानने वालों और उपस्थित भीड़ की भी नहीं मानी थी। वहीं ममता त्रिपाठी कह रही हैं कि दबदबा भैया की परेशानियां खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही हैं। कैसरगंज से भाजपा प्रत्याशी करण भूषण सिंह के काफिले में शामिल एक गाड़ी की टक्कर से दो लोगों की मौके पर मौत हो गई और दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। प्रदर्शनकारियों के अनुसार दो मौतों के बाद भी काफिला रुका नहीं, उल्टा फॉर्चूनर छोड़कर ड्राइवर फरार जरूर हो गया। अनुज तोमर नाम के एक यूजर कह रहे हैं कि हत्यारे का बेटा हत्यारा ही बनेगा। सामंतवादी दबदबे के अहंकार के चलते करण भूषण सिंह के काफिले ने गरीब को रौंद दिया। दो की मौत पर मीडिया और जनता मौन, मारने वाला बीजेपी से जुड़ा और मारने वाला गरीब। वहीं दीपक कह रहे हैं कि एक हत्यारे ब्रजभूषण के बेटे करण भूषण सिंह के काफिले ने भी बाइक को कुचल दिया, दो बच्चों की मौत हुई। अपराधियों को सत्ता में बनाए रखने का यही परिणाम है। इन्हें और इनकी औलादों को सड़क पे चलते आम लोग नहीं दिखते। दोस्तों, इस घटना के बाद वहां के आम नागरिकों और जिन लोगों की मौत हुई है उनके परिजनों में काफी गुस्सा है। अ, लोग करण भूषण के खिलाफ एक्शन लेने के लिए अस्पताल के बाहर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, पर उनका सुनने वाला कोई भी नहीं है। अब इसके पीछे की कहानी तो दोस्तों आप बहुत अच्छे से समझ ही गए हैं। अब दोस्तों इस पूरे मामले पर क्या होगा, आगे क्या कुछ एक्शन लिया जाएगा, ये देखना बेहद दिलचस्प होगा। क्या करण भूषण सिंह के ऊपर भारतीय जनता पार्टी और खासतौर पर पुलिस प्रशासन एक्शन लेगा या फिर नहीं? आपको क्या लगता है? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।